नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है तरुन और आज मैं आपको बहुत वह स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है नेगी बूक स्लवर और आज मैं जिस बूक की मिनी समरी आपके साथ शेर करना जा रहा है उसका नाम है जैन दा आर्ट आप सिंपल लिविंग यह एक spiritual बुक है और बहुत ही प्यारी बुक है क्योंकि इस बुक में 101 पॉइंट दिये गए हैं कि किस तरह आप अपनी लाइप को और ज्यादा सिंपल और प्यारी और बहुत ही enjoyable और खुशनुमा और happiness से भर के बना सकते हो तो मैं आज इसी बुक में से आपके साथ उसी 101 एक पॉइंटों में से आठ पॉइंट आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखते रही है क्योंकि इस वीडियो को अगर आपने एंड तक नहीं देखा क्योंकि आपने कोई भी पॉइंट छोड़ा तो उसमें आपको कोई मज़ा नह नहीं मिल पाएगा आप कुछ नया नहीं सीख पाएंगे और अपनी लाइफ को ग्रो नहीं कर पाएंगे और अपनी समझ को बढ़ा नहीं पाएंगे तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखते रही है पॉइंट नमबर वन लिविंग इन दा पर्जेंट मुवमेंट यह आपने बहुत बार सुना होगा बट आप हम यह जानते कि हम इसे कैसे आप करो यह आप कुछ कर चाहें आप खाना ओड़न हो चैया आप कहीं भी चल रहे तो अपने आपको कोشिश करो कि आपको उसी मुमेंट को इंजॉई कर सको सफोज आप कोई कski पी रहे हो तो फोकस ओन धा कॉफी क्योंकि ऊस कॉफी को फील जब आप करते हो मैसूस करते हो या फिर कोई भी चीज आप खाते हो तो उसको तो अच्छे से सही तरीके से इंज्वाइए करो उस पर पूरा फोकस करो कि किस तरह वो आपकी जीप पर टच होता है फिर उसके आप आपके गले में जाता है और कहां कहां पर उसको जब तक आप फील करोगे तो वो चीज आपके प्रेजेंट मुमेंट में रहने के लिए सही होता है मेरा सेकंड पॉइंट है पुटिंग डाउन यूर फोर्क आफ्टर एवरी बाइट इसका मतलब है कि आपको अपना फोर्क जो काटे होते हैं जो चम्मज होती है उससे हर बाइट के बाद रोग देना जीए क्योंकि हम इतनी स्पीड में खाना काते हैं तो हम उस चीज इसके लिए ग्रेटिट्यूट फील नहीं कर पाते हैं उसके लिए धन्यवाद फील नहीं कर पाते हैं कि हमने ये निवाला खाया उसके लिए एक ग्रेटिट्यूट होना बहुत ही जर्य है क्योंकि वह खाना हमें सो लोगों के थुरू से मिला है उसके लिए हमें धन्यवा पाद ही दूसरा निवाला अपने पेट में डाले क्योंकि अगर आप इस चीज को डेली बेसिस पे करते हैं तो आप खोदी ही रिलाइज करेंगे कुछ टैम बाद कि आपको कितना अच्छा फील हो रहा है आप उस खाने को अच्छे से इंज्वाय कर पा रहे हैं उस मुमेंट का पार्ट बन जा है और मैं इसे कर रहा हूं तो मैं हाइली रेकमेंट करता हूं कि आप इसे भी एक बार ट्राइज जरूर करें अपनी लाइफ पे आप जब कोशिश करेंगे ना तो आपको उस चीज के बारे में पता लगेगा क्योंकि अभी तो मैं आपको वैसे बता रह है उसके लिए आप gratitude फील कर रहे हैं तो आप कितना अच्छा खुश महसूस करेंगे कितनी हैपीनेस अपके अंदर डवलप होगी वह वर्ट में बताना impossible है मेरा तीसरा पॉइंट आता है review your commitments आप इसका मतलब है कि आपने किसी से कोई commitment कर रखा है चाए वह मिलने का commitment हो या पिर आपको खुद ही अपने आप से commitment को कि आज मुझे salt नहीं खाना या आज मुझे sugar नहीं खाना या आज मेंको fast food नहीं खाना तो उसके लिए आपको review करना बहुत ही ज़रूरी है कि मैंने कौन-कौन से commitment कर रखे हैं क्योंकि जब आप एक commitment को पूरा कर पाते हो तो आपको जो एक satisfaction feeling मिलती है ना वो बहुती बहुती मजबूत होती है बहुती मज़ेदार होती है क्योंकि जब आप एक commitment अपने आप से पूरा करते जाते हो चाहे वो आप किसी से मिलना हो commitment या फिर कहीं जाना हो commitment या कुछ भी किसी तरह का भी commitment हो तो आगर आप उसको पूरा कर पात हो तो आप एक बहुती अच्छी life जी रहे हो और आप अपने लक्षे पर अपने काम पर focus कर पाते हो मेरा चौथा point है throw out everything from your home और your phone अब इसका मतलब यह है कि आपको वो चीज भैक देनी चाहिए जो आपके usable नहीं है क्योंकि जब आप उन चीजों को भी अपनी life में रखते हो जो जिनका आप यूज नहीं करते तो वो आपकी life में आपके उपर एक भारी भरकम सा हो जाता है वो आपके उपर hang हो जाता है आपको hang करने लग जाता है सपोज अगर आपको इसी आपने phone में बहुत सारी application डाल रखी है तो आप उन में से कोई भी application यूज नहीं क तरह आगर आप अपनी life से या अपने घर में कोई unusable things है या कोई जिसे आप यूज नहीं करते बहुत time से तो उसे आप अपनी life से अपने घर से उसे fact देना चाहिए क्योंकि वो एक तरह किसे आपके घर में आपके inner mind में आपके phone में वो एक तरह की energy को खतम कर रहा है एक तर जो को throw out कर दिये अपनी life से जो आप काफी time से use नहीं करते हैं और काफी time से उसे प्रयोग में नहीं ला रहे हैं तो उसे अपनी life से धक्के मारके निकाल देजिए मेरा पांचवा point आता है review your relationship अब इसका मतलब यह है कि हमें अपनी life में जो भी हमारे लिए खास हैं चाहे व आपके love one है या आपके लिए parents हो सकते हैं कोई भी A to Z तो आप उनके लिए कितना time निकाल पाते हैं कितना आप उनसे बात कर पाते हैं आप उनके साथ कितना enjoy कर पाते हैं क्योंकि end of the end आप जितने अपने आप अपने लोगों से या अपने जिनसे तुम जिनसे आप लोग प एच्छा कर रहे हैं क्योंकि जो चीजे आपके अंदर feeling होती है वह आप उनको Venice कर पाते हो उनको समझात पाते हो तो इसलिए अपने relationship में उनको देखते रहे उनको सब्सक्राइब करते हैं उनको जानते रही है और उनके साथ खुल के रहे और खुश रही है मेरा सिक्स पॉइंट आता है इसका मतलब यह है कि हम आजकल मीडिया से बहुत जगा से घिरे पड़े हैं हम किसी को देखते हैं तो बड़ी जल्दी से मोटिवेट हो जाते हैं बड़ी जल्दी से हम निराश हो जाते हैं लाइक सपोज आगर ने हमने सोशल मीडिया पर देखा कि मेरे दोस्ते कोई बाइक ले लिया या फिर कोई गाड़ी ले लिया तो हमारे अंदर भी फीलिंग आती है कि यार मुझे भी बाइक लेनी चाहिए और हम फटाक से एक्शन लेते हैं फटाक से जाते हैं और उसे का फोन क्यों ले लिया क्योंकि हमारे अंदर ना जो ठहराओ नहीं है हमने फटाक से एक्शन ले लिया अगर आपके अंदर कभी भी ऐसी फीलिंग डबलप होए तो आपको एटलिस तीन दिन तक वेट करना चाहिए अगर वो सच में आपके लिए ज़्यादा ही इंपोर्ट है तो ही वो आपके साथ तीन दिन तक रुकी रहेगी वो थौट प्रसेज अगर नहीं होगी तो आप वो तीन दिन के अंदर बिल्कुल आपके माइंड से गाया हो जाएगी आप आपको लगेगा कि यार यह मेरे लिए इंपोर्टेंट ही नहीं है तो इसलिए मैं को यह जर जरूरत है तो आपको वो तीन दिन के अंदर पता लग जाएगा कि आपके लिए वो इंपोर्टेंट है या नहीं है फ्रोइंग पार्टी अब यहां पे फ्रोइंग पार्टी का मतलब है कि हमें मैं यहां पी यह नहीं बोल रहा कि आपको पार्टियों में नहीं जाना बट हम वोग क्या करते हैं पाटिव दस्केशारक Tyome यहां चीज़ों को नहीं देख पाते हैं से टीज ऐन्य पर वही घंदधी वही है हाँ माना कि कई-कई पर जगा पर खाना भी खराब होता है पानी भी खराब होता है तो चीजे होती है कई-कई चीजों पर होती है बट यह नहीं कि हल चीज खराब ही होती है तो अपने point of view को change करें क्योंकि आगर आप किसी की party में जा रहे हैं या किसी की शादी में जा रहे है तो उन्होंने कितनी महनत से वो पार्टी और्गनाइज करी है, कितनी महनत से उन्होंने हम सब को इन्वाइट करा है, कितनी महनत से उन्होंने हमारे लिए ये चीजे डेकोरेशन करी है, तो हमें उन चीजों के लिए ठैंक्स फुल होना चाहिए और अच्छी से अच्छी आप ने चीजिए उन्हें दिखाना चाहिए कि I am very very mad person कि हम यहां पर आये और हमें बहुत ही अच्छा लगा ना कि इस की जगा कि हमें यह देखना चाहिए कि यार ये गलत तो अगर आपको पार्टी में जाना पसंद है तो जाए तो उसमें कोई बुराई नहीं है अगर आप पार्टी में जाना पसंद नहीं करते हैं Like मैं पार्टियों में बहुत कम जाता हूं, मेरे को बहुत लोग शिकायत भी करते हैं, फलाने का लड़का है, यह इसका लड़का है, तो पार्टी में नहीं जाता, वो चीज नहीं करता, वहां नहीं जाता, तो यह चीज़ें होती रहती हैं, यह सब के साथ अलग-अलग चीजों के लिए कर सकते हैं किसी को मोटिवेट करने के लिए कर सकते हैं या फिर किसी को इंस्पायर कर सकते हैं या फिर कोई वर्ट्स बोलके पड़ोस में लड़ाई कर सकते हैं या फिर किसी देश में लड़ाई कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं तो कैसे ने कैसे मुझे भी पता है कि हम कभी कभी flow flow में कुछ ना कुछ गलत बोल सकते हैं बट हमें ट्राइग करना चाहिए अपने words को सही direction देने चाहिए words को सही यूज करना चाहिए जहां पर हमें अच्छा feel हो तो हमें वहां पर सामने वाले को motivate करना चाहिए उसके लिए thanks बोलना चाहिए उसके लिए मतलब जितना ज्यादा हो सके हमें positive होना चाहिए और सही चीजे अपने आसपास फैलानी चाहिए ना कि हमें पता है कि words एक एक सच में powerful चीज है क्योंकि अगर आप किसी को words के थुरू अच्छा भी बोल सकते हो words के थुरू आप किसी को बुरा भी बोल सकते हो तो कुछ भी हो सकता है चाहिए आप अपने relationship को बढ़िया भी बना सकते हो और उसे बहुत ही बेकार भी बना सकते हो तो अपने words को अच् एक अच्छे से बोले। यह थे मेरे 8 पॉइंट के The Art of Simple Living यह बहुत ही प्यारी बूट है इसमें बहुत ही अच्छी थॉट्स प्रोसेस दे रखें हैं बहुत ही अच्छी चीजे बता रखी हैं जो आमें पता भी थी और मुझे तो सच में बहुत सारी चीजे इस बुक को पढ़ने के बाद पता लागी कि ऐसा भी होता है और हम ऐसे भी सोच सकते हैं और ऐसे भी समझदार बन सकते हैं तो अगर आपको यह पुक को पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है तो प्लीज जाओ मैंने लिंक डिस्क अच्छल मीडिया पर फॉलोग कर सकते हो और आज के लिए इतना ही ओके बाब बाए अ अच्छल कर सकते हैं